तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है संदीप एंड आप देख रहे हैं learning technical two point O YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप आपका मोबाइल का कोई भी इंपॉर्टेंट फाइल्स, डॉक्यूमेंट्स या कोई भी वीडियो या फोटोज को कैसे आपका मोबाइल फोन पे सेव करके रख सकते हैं, यानी कि बहुत ही सिक्योर करके आप आपका मोबाइल पे रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैं हमारा जो भी मोबाइल है उसमें बहुत टाइम ऐसा कुछ डॉक्यूमेंट्स या इंपॉर्टेंट फोटोज, वीडियोस रहते हैं, ठीक है, जिसको हम ऐसे ही गैलरी में रख नहीं सकते। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसे आप उसको आपका खुद का पासवर्ड या पैटर्न लॉक के मदद से सिक्योर करके आपके मोबाइल पे रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं जिस एप्लीकेशन के बारे में बोल रहा हूँ, ठीक है, इसमें अगर आप एक बार आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स या वीडियो या फोटोज को रखते हैं तो अगर आप गलती से वो एप्लीकेशन को या वो वीडियो वो एंड वो जो फाइल्स है, ठीक है, उसको अगर आप गलती से डिलीट भी कर देंगे तब भी आप दोबारा से वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद उसको रिकवर कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, एक बात आपको क्लियर कर देता हूँ कि आज का ये जो वीडियो है एंड इसमें हम जो भी एप्लीकेशन के बारे में आज डिस्कस करेंगे ये कोई प्रमोटेड एप्लीकेशन नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं खुद इस एप्लीकेशन का यूज करता हूँ, इसीलिए आप लोगों को मैं ये एप्लीकेशन को रिकमेंड कर रहा हूँ। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए बिना टाइम वेस्ट करके हम मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं एंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें सबसे पहले मोबाइल का स्क्रीन पे आ जाना है एंड सिंपल सा मोबाइल का स्क्रीन पे आ जाने के बाद हमें मोबाइल का जो भी प्ले स्टोर है उसको सिंपल सा ओपन कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर से हम सिंपल सा प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे एंड प्ले स्टोर का जो भी सर्च बार है सिंपल सा उसमें हम सर्च कर लेंगे ये जो हमारा एप्लीकेशन है, ठीक है, उसका नाम यानी कि प्राइवेट जोन। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा ये जो एप्लीकेशन के बारे में आज ये वीडियो है, ठीक है, उसका नाम है प्राइवेट जोन। तो हम यहाँ पर सिंपल सा प्राइवेट जोन लिख के सर्च कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ही मैं यहाँ पर प्राइवेट लिख रहा हूँ, मेरे सामने ऑलरेडी प्राइवेट जोन का जो भी एप्लीकेशन है वो आ गया है। सिंपल सा हम यहाँ पर टैप कर देंगे तो हमारे सामने जो भी डाउनलोड वाला ऑप्शन है वो आ जाएगा। तो सिंपल सा आपको यहाँ पर से इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरा तो ऑलरेडी मेरा मोबाइल पे इंस्टॉल्ड है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर से सिंपल से इसे ओपन कर लूंगा। तो मैं यहाँ पर से सिंपल सा बैक हो जाऊंगा एंड हमारा जो भी एप्लीकेशन है उसको सिंपल सा होम पेज से हम इसे ओपन कर लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि ये जो एप्लीकेशन है उसका जो लोगो है वो हमारे सामने ओपन होके आ गया है। तो यहाँ पे हमसे कुछ परमिशन मांग रहा है, सिंपल सा अलाउ कर देंगे। तो दोबारा एक परमिशन मांग रहा है, इसको भी अलाउ कर देना पड़ेगा।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ा लोडिंग लेगा एंड हमारे सामने इस जो एप्लीकेशन है उसका लोगो ओपन होके आ गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सिंपल सा आपके सामने ये जो एप्लीकेशन का होम पेज है वो आ गया है। तो वहां पर देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ प्राइवेसी एल्बम बोल के एक ऑप्शन है, ठीक है। एंड यहाँ पर बोल रहे हैं कि हाइड your private images. तो फ्रेंड्स बेसिकली आप यहाँ पर से आपका जो इमेजेस है उसको ही यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और अगर आप कोई भी फाइल को भी यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो सिंपल सा मैं आज आपको कुछ फोटोज को हाइड करके यानी कि प्राइवेट करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स बेसिकली हम यहाँ पर से मेरा कुछ फोटो को सिलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं कुछ फोटोज को सिलेक्ट कर लिया है। सिंपल सा सिलेक्ट कर लेने के बाद हमें यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि टैप टू हाइड बोल के एक ऑप्शन आ रहा है। सिंपल सा उसमें मैं जितना सारा फोटो को सिलेक्ट करूंगा, ठीक है, उसका नंबर वहां पे शो होगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर टैप टू हाइड के पास ब्रैकेट के अंदर पे सिक्स बोल के एक ऑप्शन है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिक्स फोटोज को जो है इस एप्लीकेशन के अंदर हाइड करके रखूंगा। तो सिंपल सा टैप टू हाइड पे हमें टैप कर देना पड़ेगा। तो जैसे ही हम टैप करेंगे देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ा लोडिंग ले रहा है एंड उसके बाद हमारे सामने दूसरा एक ऑप्शन आ गया। तो फ्रेंड्स ये जो ऑप्शन आ गया है ये है वीडियो को यहाँ पे ऐड करने का, यानी कि आप आपका जो भी वीडियो है उसको भी यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं अभी यहाँ पर कोई भी वीडियो को ऐड नहीं करना चाहता, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं एक वीडियो को यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पर से सिंपल सा एक वीडियो भी सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि टैप टू हाइड के पास जो ब्रैकेट है उसमें एक लिखा है, वन लिख के आ गया है, यानी कि मैंने वन जो प्रोडक्ट है उसको यहाँ पर सिलेक्ट किया है। उसके बाद सिंपल सा टैप कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसके बाद आपके जो मोबाइल है उसके अंदर जितना सारा आपका एप्लीकेशन है, ठीक है, उसको भी आप इसके अंदर जो है हाइड करके रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कोई भी जो एप्लीकेशन है, ठीक है, उसको यहाँ पर हाइड नहीं करूंगा। तो मैं यहाँ पर से स्किप कर दूंगा। स्किप करने के बाद आपको यहाँ पर मेन जो प्रोसेस है वो ओपन होके आ गया है, यानी कि आपका जो भी ये एप्लीकेशन है, ठीक है, इसमें आपका खुद का एक पैटर्न लॉक देना पड़ेगा, यानी कि ये सिक्योरिटी के लिए एक मास्ट है, ठीक है, यानी कि आपको यहाँ पर पैटर्न लॉक देना ही पड़ेगा। तो सिंपल सा मैं यहाँ पर मेरा एक पैटर्न लॉक एंटर कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक पैटर्न एंटर कर दिया है, तो उसको आपको दोबारा कंफर्म करने के लिए फिर से उसको एंटर करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर सिंपल सा दोबारा उसको एंटर कर दिया है। तो उसके बाद आपका जो भी मोबाइल है उसमें एक ऑप्शन आ रहा है कि your mobile phone supports fingerprint unlock, do you want to enable this feature, यानी कि आपका जो भी मोबाइल है अगर उसमें फिंगरप्रिंट वाला डिवाइस है यानी कि फिंगरप्रिंट वाला ऑप्शन आपके मोबाइल पे अगर है तो आप उसे एनेबल कर सकते हैं, तो आपका जो भी पैटर्न लॉक है वो फिंगरप्रिंट के द्वारा भी आप खोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपका मोबाइल पे फिंगरप्रिंट वाला डिवाइस नहीं है तो ये आपके लिए काम नहीं करेगा। तो मैं यहाँ पर से सिंपल सा ओके पे टैप कर दूंगा, यानी कि मेरा जो फिंगरप्रिंट है वो यहाँ पर काम करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरा एक पॉपअप शो होके आ गया है। तो यहाँ पर बोल रहा है कि आपका मोबाइल पे जो भी एक पैटर्न लॉक या फिंगरप्रिंट आपने ऐड कर दिया है, लेकिन अगर आप वो जो पैटर्न लॉक है उसको भूल जाए एंड आपका जो भी फिंगरप्रिंट है वो काम नहीं करे, तो आप कैसे ये जो प्राइवेट फोटोज एंड वीडियोस है उसको कैसे रिकवरी करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन एंड आंसर को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो सिंपल सा मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर मेरा एक जो क्वेश्चन का ऑप्शन है देख सकते हैं आप, यहाँ पर क्वेश्चन बोल के एक ऑप्शन है, उसमें टैप करेंगे तो एक पॉपअप शो होगा, वहां पर से आप कोई भी क्वेश्चन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर से सिलेक्ट कर लूंगा, ये जो पहला वाला ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। तो पहला वाला ऑप्शन को अगर सिलेक्ट ना करना चाहे तो आप कोई भी एक फोटो को यहाँ पर यानी कि कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लूंगा। देख सकते हैं कि what is my lucky number, ये बहुत ही आसान है, ये मेरा याद भी रहेगा बाद में, इसके लिए मैं इसको ही सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके नीचे आपको आंसर वाला एक टैब मिल जाएगा, सिंपल से उसमें आप कोई भी आंसर यानी कि जिसको आप इसका आंसर मानेंगे, यानी कि इसको आप याद रखना पड़ेगा आपको। सिंपल सा कोई भी एक नंबर यहाँ पर मैं एंटर कर दूंगा। एंटर कर देने के बाद सिंपल सा मोबाइल का जो भी कीबोर्ड है उसका टिक मार्क पे आप टैप कर सकते हैं, अदरवाइज ओके जो है उसमें भी टैप कर सकते हैं। सिंपल सा ओके में टैप कर देंगे हम, तो यहाँ पर फिर से एक ऑप्शन आ जाएगा, तो हमें यहाँ पर भी सिंपल सा ओके कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फिर से हमारा जो मोबाइल है, ठीक है, उसका सेटिंग्स में इस जो एप्लीकेशन हम यूज कर रहे हैं इसका परमिशन को हमें एनेबल करना पड़ेगा। सिंपल सा गॉट it पे हम टैप कर देंगे तो एक नया पेज हमारे सामने ओपन होके आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर से हमारा जो भी एप्लीकेशन है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो देख सकते हैं कि हमारा जो भी एप्लीकेशन है प्राइवेट जोन वो यहाँ पर लिखा हुआ है एंड उसके नीचे ऑफ बोल के एक एप्लीकेशन यहाँ पर दिया हुआ है। तो सिंपल से हमें प्राइवेट जो जोन है उसमें टैप कर देंगे एंड यहाँ पर आपका जो भी परमिशन है यानी कि ये एप्लीकेशन आपका मोबाइल का जो भी डिटेल्स है उसको एक्सेस करेगा। सिंपल सा इसमें टैप करेंगे तो ये एप्लीकेशन काम करना स्टार्ट कर देगा। तो देख सकते हैं कि ये अभी चालू हो गया है, तो हमें सिंपल से कुछ नहीं करना, बैक आ जाना है यहाँ पर से। तो सिंपल से हम बैक आ जाएंगे तो यहाँ पर फिर से एक ऑप्शन आ गया, सिंपल सा कंटिन्यू कर देंगे। तो फ्रेंड्स उसके बाद एक फिर से पॉपअप आ जाएगा, तो हम यहाँ पर जो भी डिटेल्स है उसको फिल कर दिए हैं, इसके लिए ये जो परमिशन मांग रहा है इसको हम डिनाई कर देंगे। तो फ्रेंड्स आप बेसिकली हमारा ये जो एप्लीकेशन है ये प्रॉपर तरीके से ओपन हो गया है एंड काम भी कर रहा है। तो फ्रेंड्स आप दिखा देता हूँ आपको कि आप कैसे आपका जो भी फोटो या फाइल को यहाँ पे ऐड करेंगे तो उसको आप कैसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं कि पहला जो ऑप्शन है प्राइवेट एल्बम बोल के, यानी कि इसमें आपका जो भी फोटोज रहेगा वो यहाँ पर रहेगा। सिंपल सा टैप कर देंगे तो देख सकते हैं कि आप जो भी फोटोज को यहाँ पे ऐड किए थे वो यहाँ पर ऑलरेडी है, ठीक है। सिंपल सा हम उसको यहाँ पर खोलेंगे तो देख सकते हैं कि हमारा जो भी फोटोज था हमने जो यहाँ पे ऐड किया था वो सारा का सारा यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आ गया है एंड वर्क भी कर रहा है। तो फ्रेंड्स अब हमें इसको बैक कर देना है एंड बैक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरा जो ऑप्शन यानी कि वीडियोस का जो ऑप्शन है, जहां पे हम एक वीडियो को भी ऐड किए थे तो देख लेंगे वीडियो यहाँ पे ऐड हुआ या नहीं। सिंपल सा वीडियो में जैसे ही ऐड करेंगे देख सकते हैं हमारा जो भी वीडियो हमने सिलेक्ट किया था वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे आ गया है एंड काम भी कर रहा है। तो सिंपल सा हम यहाँ पर से भी बैक हो जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स यही था बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है, ठीक है, इसका रिव्यू। तो आशा करता हूं कि ये एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो आपको बहुत ही आसान तरीके से समझ आ गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन के मदद से आप भी आपका मोबाइल का कोई भी इंपॉर्टेंट फाइल्स, डॉक्यूमेंट्स या फोटोज को या वीडियोस को आप सेव करके आपका मोबाइल पे प्राइवेट करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आप भी आपका मोबाइल का जो एप्लीकेशन है उसको यूज कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स एक बात यहाँ पर फिर से दिखा देता हूं कि एप्लीकेशन को सिंपल सा ऑफ कर लेने के बाद आप कैसे इसको दोबारा ओपन करेंगे, ठीक है। तो हमारा पहला जो था वो तो हमने एप्लीकेशन को सेटअप कर दिया है। तो आप कैसे दोबारा अगर हम एप्लीकेशन को ओपन करने जाएंगे तो कैसा इंटरफेस आएगा ये मैं आपको दिखा देता हूं एक बार खोल के, ठीक है। सिंपल सा एप्लीकेशन के ऊपर मैं जैसे ही टैप करेंगे देख सकते हैं एप्लीकेशन का जो होम पेज है वो आ गया है एंड यहाँ पर बोल रहा है कि आपका जो भी फिंगरप्रिंट है वो यहाँ पर देके आप एप्लीकेशन को खोल सकते हैं। अदरवाइज मैं यहाँ पर अगर आप एप्लीकेशन के अंदर फिंगरप्रिंट नहीं देना चाहते तो यहाँ पर सिंपल सा पैटर्न वाला जो बटन है सिंपल सा फिंगरप्रिंट अनलॉकिंग के पास उसको टैप कर देंगे। तो फ्रेंड्स जैसे ही उसमें टैप करेंगे तो आपका जो भी पैटर्न आपने यहाँ पर एंटर किया था सेटअप करने के टाइम तो वो यहाँ पर सिंपल से एंटर करने के लिए बोल रहा है। तो मैं यहाँ पर पैटर्न लॉक के मदद से आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कि आपका जो भी एप्लीकेशन था, ठीक है, वो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से ओपन होकर आ गया है। तो आशा करता हूँ कि आप ये एप्लीकेशन के बारे में पूरा ही जान चुके हैं, ठीक है फ्रेंड्स। एंड आपका भी मोबाइल फोन पे ये बहुत ही आसान तरीके से आप इंस्टॉल करके यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप ये वीडियो पे बहुत ही इंफॉर्मेटिव कोई पार्ट नजर आए आपको तो प्लीज एक लाइक कर देना एंड आपके दोस्तों के साथ शेयर करने का कोशिश करना। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पे नया आए हैं तो फ्रेंड्स आपको बोल देता हूँ कि ये चैनल भी नया है, ठीक है, तो प्लीज चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक नया इंफॉर्मेटिव आइडिया लेके, ठीक है। तब तक के लिए thank you and good bye.